इस तरह की मानसिकता कोई पहली बार नहीं अनेको बार उन्होंने इस तरह के बयान दिये हैं जो ना देश के हित्म हैं ना समाज के हित्म हैं और एक ऐसे व्यक्ति को सहीद भगत सिंगी के लिए इस तरह के सब्दावली का इस्तेमाल करना यह मैं समझता हूं उन देश भक्तों के लिए जिन्हों ने अपना सब कुछ देश के लिए लटा दिया यह उनका नहीं पूरे देश का अपमान है और इसके लिए उनको मापी माद से लगातार फिर दोबारा से महंगाई बढ़ने वाले जी स्टी के दाहरे में तमाम खाने पीने की चीज़े लिए महंगाई को लिए इस सरकार के अंदर आप देख रहे हैं महंगाई कमोरी कोरोना के कारण और यूक्रेन और रस्या के युद्ध के कार्ण कुछ समय के लिए थोड़ा बड़ी जो इन्फिलेशन है वो छे साथ परसेंट तक गई लेकिन दरा याद करो यूपी के और कॉंग्रेस के सासनकाल में इन्फिलेशन दस से गारे फिसद ही होता था जो एंडिये के राज मे जो दो परसेंट ता दो परसेंट तीन परसेंट यह टाइम बीइंग है थोड़ा था फिर यह नीचे आने वाला है बिल्कुर्ट नियुक्त राश्टपती का उमीद्वार बनाया गया इंडी की तरफ से क्या है देखिए हमारे केंदरी नित्व की सोच का पता चलता है तित्तों का चैन हुआ है आजादी के 75 साल के बाद पहली बार किसी आदिवासी महिला को राश्टपती का उम्मिद्वार एंडीय के द्वारा बनाना यह हमारी पाइटी की हमारे केंदरी सोच को दरसाता है और कल इसी तरह एक किसान के बेटे को उप राश्टपती पद के लिए नामित करना है बहुत बड़ी बात है पहली बार एक किसान के घर में पैदा हुआ एक किसान का बेटा एंडीय की तरफ से भारतियंता पारटी की तरफ से उप्राश्पती पद का उम्मिद्वार गुलिए भारत और हरियाना से खासतोर से जड़ाव की बात करें तो कैसा जड़ाव रहा है धनकर साब किसान के घर में पैदा हुए हैं और मले रहते हुए अच्छे वकील रहते हुए उन्होंने अपना जो सामाजीक जीवन राज्येतिक जीवन जीवन जीया है और जिस तरह के सपस सब्सक्राइब करता है और समाज के लिए अच्छा सब्सक्राइब करता है और वो सांसद हैं मंत्री हैं विधायक है और या बोर्डों के चेर्मेन हैं जिलाहत देक्षिंट सभी लोग उसमें समलित हुए है मुझे नहीं लगता बहुत अच्छी यहां पर प्रप्रेशन सीवर हुआ है और बहुत कुछ नई चीजें हमारा कार्यकरता यहां से सीख़र जा रहा है जो आने वाले समय में पार्टी को और मजबूती देने वाली है इस तरह की मानसिकता कोई पहली बार नहीं अने को बार उन्होंने इस तरह के देखिए हमारे केंद्र नित्त्रव की सोच का पता चलता है राश्टपती और प्राश्पती के लिए किस तरह के व्यक्तित्तों का चैन हुआ है हाजादी के 75 साल के बाद पहली बार किसी आदिवासी महिला को राश्टपती का उम्मिद्वार एंडिये के दुआरा बनाना यह हमारी पाइटी की हमारे केंद्र सुच को दर्साता है और कल इसी तरह एककिसान के बेटे को उपराश्पती पन के लिए नामित करना ही बहुत बड़ी बात है पहली बार एककिसान के घर में पैदा हुआ एककिसान का बेटा एंडिय की सिर्फ भाहरत् है P Всё किसान परिवार से हैं किसान के घर में पैदा हुए है और एमले रहते हुए अच्छे वकील रहते हुए उन्होंने अपना जो सामाजिक जीवन और राज्येतिक जीवन जीवन जिया है और जिस तरह के सपस्ट वादी आदमियों सच्चे और इसलिए मुझे लगता है देश के लिए भी और समाज के लिए अच्छा चाहिए बिलकु सफल रहा है हर प्रदेश का जो वरिष्ट कारे करता है प्रदेश कारे समलिती के सभी सब्सक्राइब चाहिए वो सांसद हैं मंतरी हैं विधायक हैं और या बोर्डों के चेर्मेन हैं जिलाद द्रेक्षिन सभी लोग उसमें समलित हुए हैं मुझे लगता कि बहुत अच्छी यहां पर प्रप्रश्चन सीवर हुआ है और बहुत कुछ नई चीजें हमारा कारे करता यहां से सीख जा रहा है जो आने वाले समय में पार्टी को और मजबूती देने वाली है